मैं जैसे कि बिहार से हूँ लेकिन रहा यहीं हूँ दिल्ली में ही। तो मेरे पास कॉन्सेप्ट है जैसे कि हमारी काफ़ी सारी अनयूज़ ज़मीन है तो हम उसका कुछ होता नहीं है। तो वो नियर बाई है tourist area around five to seven kilometre. तो मेरा कॉन्सेप्ट ये रहेगा कि मैं वहाँ पे अपने गाँव में छोटे छोटे जैसे कि मकान होते हैं मिट्टी के तो वहाँ पे मैं जैसे टूरिस्ट आते हैं तो मैं टूरिस्ट से मतलब जितनी भी वेबसाइट है मेक माई ट्रिप हो गई, इन सबसे कोलैब करूँ। और टूरिस्ट को मतलब यहाँ का इंडिया का रियल मतलब एक्सपीरियंस दूँ। मतलब कि जैसे कि हरी राजस्थान में तो चल रहा है, लेकिन बिहार में बहुत कम बहुत कम चल रहा है। तो मैं बनाऊँ जैसे कि वो आना चाहते हैं तो उनको वहाँ पे रहें, वो मिट्टी के घर देखें, वहाँ पे क्या क्या होता है, जैसे कि उनको नहाना है तो वहाँ पे उन्हें शावर वावर नहीं होगा, हम डायरेक्ट कुएँ पे ले आएंगे उन्हें, एकदम यूनिक एक्सपीरियंस मिलेगा। हमारे खेतों में सब्जियाँ उगेंगी तो डायरेक्ट वहीं पे मतलब हमारी मम्मी वम्मी को तो सब कुछ बनाना आता ही है, तो हम उनको बताएंगे आपको क्या खाना है। जैसे मौसमी सब्जियाँ होती हैं तो हम अपना मेन्यू तैयार करेंगे, तो उनको जो जो खाना है तो वहाँ का मतलब खाना एक अच्छा एकदम प्रोवाइड करेंगे कि बिहार में जैसे कि क्या क्या फेमस है, लिट्टी चोखा फेमस है, और डेयरी डेयरी होगी हमारी, मतलब दो तीन गाय भैंस होंगी, तो जो डायरेक्ट जैसे कि डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए, मक्खन, घी, लस्सी, छाछ, ये सब हो गए। तो मैं ये करना चाह रहा हूँ, टूरिज़्म में जाना चाह रहा हूँ सर।
बहुत अच्छा आइडिया है, लेकिन इसमें सबसे पहले आपको ये सोचना है कि क्या जिस जगह पर आपका ये लैंड है, क्या वहाँ पे ऑलरेडी टूरिस्ट आते हैं या आप ये अज्यूम कर रहे हो कि आएंगे?
यस सर। नहीं सर, आते हैं सर।
क्यों आते हैं वहाँ पर? ऐसा क्या है, कौन सा अट्रैक्शन है जिसकी वजह से टूरिस्ट आते हैं वहाँ पर?
सर वहाँ पे बुद्ध भगवान ने अपनी शिक्षा ग्रहण की थी बोधि वृक्ष के नीचे, गया में, that is called Bodh Gaya. तो Yes, five to six kilometre.
उसके आसपास ही आपकी land? तो वहां पर जो टूरिस्ट आते हैं बोध गया में, वो अलग तरह के टूरिस्ट हैं और अलग पर्पस से आ रहे हैं।
Yes sir.
और जो टूरिस्ट ताजमहल आता है या राजस्थान जाता है वो अलग है। वहां हो सकता है वो लोग फैमिली के साथ आते हैं और यहां पर जिसकी आप बात कर रहे हैं यहां पर हो सकता है वो लोग अकेले आते हैं। तो पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि यहां जो टूरिस्ट आ रहा है वो किस लिए आ रहा है, उसका मेन पर्पस क्या है, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। इसका मतलब कहीं ना कहीं उसका इंटरेस्ट है बुद्धिस्ट जो ट्रेडिशन है उसके अंदर। तो अगर उसको आप कनेक्ट कर पाओ अपनी इस जगह से तो मजा आएगा।
यानी कि आप ये जो एक्सपीरियंस उनको देने वाले हो, इसको ये मत बोलो कि मैं आपको एक विलेज का या फार्म का एक्सपीरियंस दूंगा। आप बोलो मैं आपको एक बुद्धिस्ट जो मंक होते हैं उनका जो लाइफस्टाइल होता है उसका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस दूंगा।
उनका culture culture sir.
जो बुद्धिस्ट वे ऑफ लाइफ है वो क्या है? मिनिमलिज्म, कि कम से कम में कैसे सर्वाइव करते हैं। तो आप यहां पर आओगे हमारे पास में और बिल्कुल बेयर मिनिमम आपको चीजें मिलेंगी। एक मिट्टी का घर होगा जहां पे आप meditation कर सकते हो, जहां पे ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स होंगी, जहां पे जो कुकिंग है वो भी आप खुद कर सकते हैं, नहीं तो हम भी आपको असिस्ट कर सकते हैं। या ये कह लो कि हम आपको एक पूरा एनवायरनमेंट देंगे जहां पर कि आप नेचर से पूरी तरह से कनेक्ट हो पाओगे, और एक ऐसा एनवायरनमेंट जहां पे आप साइलेंस में meditation कर सकते हो। तो you can call it a 5 day Buddhist meditation retreat. और उस 5 दिन में क्या-क्या इंक्लूड होगा वो सब जो अभी आप कह रहे हैं, बट उस सबको आप जोड़ोगे बुद्धिस्ट वे ऑफ लिविंग से।
Yes sir. Ji. Okay sir.
तब क्या होगा कि जिस काम के लिए वो लोग वहां पर आ रहे हैं उसी काम से आपने उसको जोड़ दिया। नहीं तो जिस वजह से वो लोग आ रहे हैं वो कुछ और है, आप उनको कुछ और ही करने को कह रहे हो, तो गड़बड़ हो गई, तो डिस्कनेक्ट हो गया। इन अदर वर्ड्स, अगर आप मूवी देखने के लिए जा रहे हो, वहां पे कोई पॉपकॉर्न बेच रहा है तब तो ठीक है, बट मूवी देखने के लिए जा रहे हो और वहां पे कोई जूते बेच रहा है तो गड़बड़ हो गई। आप कहोगे भाई मैं मूवी देखने के लिए आया हूं, तो कोई ऐसी चीज बताओ जो मेरे इस मूवी देखने के एक्सपीरियंस को और एनहांस करे। बट ये जूते जो आप बीच में मेरे को बेच रहे हो मूवी के बीच में, उससे तो मेरा मूवी का एक्सपीरियंस और खराब हो रहा है। तो जिस वजह से वो लोग वहां पर आ रहे हैं, क्योंकि वो लोग, अगेन मेरी इस बात को ध्यान से समझना, हर टूरिस्ट जो इंडिया में आता है फॉरेन से, वो सब वहां पर नहीं आते हैं।
Yes sir.
कुछ होते हैं जो सिर्फ ताजमहल देखने के लिए आते हैं, कुछ होते हैं जो सिर्फ राजस्थान जाते हैं, कुछ होते हैं जो तीनों कवर करते हैं, कुछ होते हैं जो सिर्फ बोध गया आते हैं। तो आपको समझना पड़ेगा कि वहां जो स्पेसिफिकली लोग आ रहे हैं उनका माइंडसेट क्या है। तो उसका तरीका क्या है कि वहां पर आप जा करके लोगों से इंटरैक्ट कर सकते हो, बात कर सकते हो। और अगर इस पूरी प्रोसेस में आपको कोई बुद्धिस्ट मंक मिल जाए,
Sir monk तो बहुत सारे आते हैं सर वहाँ पे, नेपाल, भूटान,
किसी मंक को आप इन्वॉल्व कर लो अपने इस प्रोजेक्ट में, तो आपका ये प्रोजेक्ट बहुत आगे निकल जाएगा।
as a guide sir.
मतलब कि वहां जो मंक आ रहे हैं और बहुत आते होंगे वहां पर, तो, तो उनसे आप बात करो कि हम ऐसा एक प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं, तो हमें एक ऐसे मंक चाहिए जो meditation करा सके फॉरेनर्स को, और उसके लिए आपका जो भी खर्चा है, आपके रहने का, आपके खाने पीने का, वो सारा पैसा हम आपको देंगे, प्लस जो भी वो आपको डोनेशन करना चाहते हैं वो डायरेक्टली आपकी है।
Yes sir.
जो आप उनको meditation सिखाएंगे उसका। हमारा क्या है कि हम एक पूरा स्पेस प्रोवाइड करेंगे, तो स्पेस हमारी हो गई, टेक्निक आपकी हो गई, आप पांच दिन तक उनको ये सिखाओगे। अब पांच दिन क्यों? क्योंकि पांच दिन हर कोई आराम से निकाल सकता है, बल्कि आप ऑप्शन भी दे सकते हो, three day, five day, seven day package.
Package sir.
एक तीन दिन का पैकेज है, एक पांच दिन का, एक सात दिन का है। और अगर इसमें कोई मंक आपको मिल जाए जो प्रॉपर, जो उनकी ड्रेस होती है और प्रॉपर उसने ट्रेनिंग ली हुई है उस मंक ने meditation की, और वो meditation कराए, और फिर आप अपनी एक वेबसाइट बनाओ जहां पर के पूरा हाईलाइट करो कि देखो ये मंक है, इनको बीस साल का एक्सपीरियंस है, ये सिखाएंगे, इन्होंने यहां से इस मोनेस्ट्री से ट्रेनिंग ली हुई है। मतलब एक पर्सन को, एक मंक को आप अपने साथ में जोड़ लो, तो ये जो आपका प्रोजेक्ट है इसके सक्सेसफुल होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। और ये कोई बहुत मुश्किल नहीं है, आपको थोड़े से धक्के खाने हैं। इन अदर वर्ड, जो भी वहां पर मंक आते हैं दर्शन करने के लिए, वहां पे हर एक से बात करनी है।
उनसे बात करनी है yes. Yes sir.
अब उसमें क्या होगा कि सौ में से निन्यानवे मना कर देंगे, बट कोई एक होगा जो हो सकता है इंटरेस्टेड हो, तो काम हो गया।
Yes sir.
अब आपके पास में Marketing भी जो करनी है वो भी बहुत ही टारगेटेड है। इन अदर वर्ड्स, अगर कोई यूएस में है, यूके में है, वो वहां पर बैठ करके सर्च कर रहे हैं meditation रिट्रीट इन इंडिया, तो इमीडिएटली आपकी ऐड आ जाएगी, तो वहां से आपको लीड्स मिलेंगी। उसके अलावा और जो वेबसाइट्स होती हैं वहां पर आप लिस्ट कर सकते हो अपने इस एक्सपीरियंस को।
Yes sir.
बट हर जगह उनको हाईलाइट करो, उनको फोरग्राउंड में रखो, अपने आप को बैकग्राउंड में रखो। बिजनेस में हमेशा यह समझना होता है कि सामने वाले को क्या चाहिए। हम लोग क्या कोशिश करते हैं कि हम क्या कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हो, दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट, जब तक कि वो कनेक्ट नहीं होता उससे जो सामने वाले को चाहिए। आप कहते हो मैं आपको ये दे सकता हूं, वो दे सकता हूं, वो कर सकता हूं, ये कर सकता हूं, वो कर सकता हूं, तो क्या, how is it connected to what I am looking for? इसको बोलते हैं फीचर वर्सेस बेनिफिट। फीचर मतलब क्या होता है, जैसे किसी आप शॉप में जाते हो तो एक सेल्समैन आता है, हमारे प्रोडक्ट में ये अच्छा है, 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 उसके सारे फीचर्स आपको बता देते हैं। आप कहते हैं यार मेरा सर मत खा, चल भाग यहां से। बेनिफिट क्या होता है, आप किसी जगह पर गए, उस सेल्समैन ने आपसे पूछा आपको क्या चाहिए, वो कहेगा ये चाहिए। अच्छा किस बजट का चाहिए? अच्छा ये चाहिए। अच्छा किसके लिए चाहिए, गिफ्ट करने के लिए चाहिए या डेली यूज के लिए चाहिए? तो आप कहोगे ये चाहिए। उसने एग्जैक्टली वही निकाल करके आपको दिया जो आपको चाहिए, बजाय कि सौ ऑप्शन दिखाने के या बजाय किसी भी एक ऐसे ऑप्शन को जिसमें आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है उसके बारे में हजार बातें बताने के। कुछ भी नहीं बोला, बल्कि उसने आपको दिया और बोला कि ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। फिर अगर उससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन उसने आपसे पूछे तो उतना ही जवाब दिया, फालतू की बातें नहीं करी।
इसको अच्छी सेल्समैनशिप बोलते हैं। तो अभी हमने क्या किया, अगर ध्यान से आप समझोगे, पहले समझा कि वहां पे लोग आ क्यों रहे हैं, फिर उसको उससे कनेक्ट कर दिया जो आप कर सकते हो। तो अगर ये दोनों चीजें कनेक्ट हो जाए तो कुछ कमाल का बन सकता है। तो वो अपने आप में one of its kind experience हो गया। तो एक तरीके से आपने मार्केट में एक गैप ढूंढ लिया, तो अपने आप ही जो फॉरेन टूरिस्ट है वो आने लग जाएंगे। अपने आप उनको पता लग जाएगा कि अच्छा ये है और ये है। मतलब एक तरीके से आपकी ये जो जगह है वो अपने आप में एक टूरिस्ट अट्रैक्शन बन जाएगी। आई होप इससे थोड़ी सी क्लैरिटी आ रही है आपको जो भी मैं बोल रहा हूं।
Yes sir.
क्या बताइए?
सर पहले तो मुझे एक मंक को फाइंड करना होगा जो अपने वो अपने कल्चर को मेरे प्रोग्राम में, मेरे पैकेजेस में शो कर सके। जैसे मैं तीन दिन का प्रोग्राम बन तीन दिन का पैकेज है, चार दिन का पैकेज है, तो उसमें ईच डे का मतलब इस दिन क्या होगा, सेकंड डे क्या होगा, थर्ड डे क्या होगा।
मैं आपको बीच में थोड़ा सा इंटरप्ट कर रहा हूं, I am sorry for that, लेकिन ध्यान से सुनना मेरी इस बात को। ये तीन दिन का, पांच दिन का, सात दिन का प्रोग्राम आपका नहीं होगा, ये उस मंक का होगा। वो मंक बताएगा सुबह कितने बजे उठना है, क्या करना है, क्या खाना है, क्या पीना है, उसके अकॉर्डिंग आप काम करोगे।
यस सर। हाँ sir. Yes sir.
आपके प्रोग्राम के अकॉर्डिंग मंक काम नहीं करेगा, क्योंकि वहां पे लोग आपकी वजह से नहीं आ रहे, उस मंक की वजह से आ रहे हैं, meditation की वजह से आ रहे हैं।
Yes sir. Yes sir.
तो वो मंक बताएगा कि बुद्धिस्ट वे ऑफ लिविंग कैसा होता है, उसमें जो जो करना होगा वो आप करोगे, मतलब आप बैकग्राउंड में रहोगे, फोरग्राउंड में वो मंक रहेगा।
Yes sir. Okay.
हाँ आगे बताइए।
सर फिर जैसे कि नीश कस्टमर को पकड़ना है, जैसे कि वेबसाइट्स के साथ कोलैब करना है, वहाँ पे बताना है, वहाँ पे Marketing करनी है अपनी, तो वो यहाँ पे आएंगे, फिर उन्हें अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा, तो वो रिव्यू रिव्यू देंगे, तो अच्छा फीडबैक लेंगे उनसे।
तो मेन जो पॉइंट है वो ये है कि जो लोग आपके पास में आएंगे वो रिव्यू बढ़िया देंगे, और शुरू में आप प्राइस कम से कम रखो ताकि कोई भी आ जाए।
कि मंक को फाइंड। यस सर. हाँ सर.
जब वर्ड ऑफ माउथ स्प्रेड हो जाएगा, जब लोगों के थ्रू लोग आने लग जाएंगे और रिव्यूज आ जाएंगे, तब उसका धीरे धीरे प्राइस बढ़ा दोगे, क्योंकि फॉरेनर्स के लिए प्राइस मैटर नहीं करता है।
Yes sir. Yes sir. हाँ।
They look for value for money. ध्यान से सुनना मेरी इस बात को, साइकी बहुत अलग है उन लोगों की हमसे। वो नेगोशिएट नहीं करेंगे आपके साथ में, आप सौ डॉलर क्यों ले रहे हो मेरे से, वो ये देखेंगे कि वैल्यू फॉर मनी है या नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि जितना पैसा आपने उनसे लिया, क्या उससे ज्यादा की आपने उनको वैल्यू दी, क्या प्रॉपर आपने केयर करी, या आपका ये है कि बस पैसे आ गए अब बाहर में जाओ तुम तीन चार दिन तक, पांच दिन तक, कुत्ते काट रहे हैं तुम्हें तो काट रहे हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा।
नो।
मतलब अगर कुत्ते ने काटा तो ले जा करके उसको इंजेक्शन लगवाने का काम आपका है। पहले तो ये काम है कि कुत्ता ही ना आए वहां पे।
हाँ सर.
तो एक्चुअल में उनकी ऐसे केयर करनी पड़ेगी जैसे कि आप मान लो कि आपकी बहन है, उसकी शादी हुई है, इन लॉज हैं, वो लोग आए हैं दो दिन के लिए रहने के लिए, तो उनकी कितनी खातिरदारी होती है हमारे यहाँ पे, राइट?
Yes sir.
हाँ, तो वो आ गए हैं, अब उनकी पूरी खातिरदारी करनी है, ठीक है?
Okay sir, thank you sir.
चलिए, wish you all the best, please have a seat.
Thank you.